जय श्री राधे मित्रों, जय माता दी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं और आदिशक्ति मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। तो chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज का जो हमारा कार्यक्रम होगा वह होगा मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों के लिए 22 से और 28 अप्रैल 2024 का यह सप्ताह आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी, आपका प्रेम जीवन कैसा रहने वाला है और साथ ही साथ जो है बात करेंगे उपाय की। तो सभी लोग जो है वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें, वीडियो को इष्ट मित्रों तक शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़े हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले जो वीडियो है वह समय समय अनुसार आप तक पहुंचते रहें और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित होते रहें। तो ज्यादा देर न करते हुए बात करते हैं मेष राशि से लेकर मीन राशि के जातकों के लिए 22 से 28 अप्रैल 2024 का यह सप्ताह आपकी लव लाइफ और वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा और उपाय के बारे में बात करेंगे। तो सर्वप्रथम बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह जो है वह प्यार से भरा रहने वाला है। आप जो है काफी समय से अपने काम में व्यस्त होने की वजह से अपने साथी को समय नहीं दे पा रहे थे, तो ऐसे में इस सप्ताह जो है आपके पास अपने पार्टनर के लिए खूब वक्त होगा और आप अपने पार्टनर को समय दे पाएंगे। आप जो है किसी रोमांटिक यानी कि लॉन्ग ड्राइव पर भी आप जा सकते हैं, रोमांटिक लॉन्ग ड्राइव पे निकल सकते हैं और प्रेमी युगलों के मध्य जो है वैचारिक मतभेद भी थोड़ा सा हो सकते हैं। आपको साथ में बैठ करके आपस में चर्चा करनी चाहिए। जो लोग शादी करना चाहते हैं उनके रिश्ते की बात आगे बढ़ सकती है। उपाय क्या करें कि इस सप्ताह जो है आपको भगवान गणेश जी की पूजा करनी है, गणेश जी की उपासना करनी है, जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकते हैं। बात करते हैं वृषभ राशि की। तो जितने भी वृषभ राशि के जातक हैं, वृषभ राशि के जातकों को इस सप्ताह जो है आप अपने रिश्ते को एक नाम देने के बारे में सोचेंगे और शादीशुदा जातकों की लाइफ में जो है खुशियां इस सप्ताह जो है दस्तक देने वाली है। जो सिंगल हैं वृषभ राशि के जातक, तो सिंगल लोगों के जीवन में जो है बाहर आएंगे और आपको कोई पसंद का साथी भी इस सप्ताह मिल सकता है। आपके पसंद का जो साथी है वह आपको इस सप्ताह मिल सकता है। उपाय क्या करें वृषभ राशि के जातक जिससे इस सप्ताह को सुफलदायी बनाया जा सके? तो वृषभ राशि के जातकों को तांबे की वस्तुओं का इस सप्ताह जितना हो सके उपयोग करना है। बात करते हैं अगली राशि की, मिथुन राशि की, कि मिथुन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह आपकी प्रेम वैवाहिक जीवन। तो मिथुन राशि के जितने भी जातक हैं, यह एक चुनौतीपूर्ण सप्ताह आपके लिए हो सकता है और इसका असर जो है आपके प्रेम जीवन पर भी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। साथी के साथ जो है किसी भी तरह का आदान प्रदान करने से आपको बचना होगा। इस सप्ताह जो है आपके बीच में जो है निकटता बढ़ सकती है और आप जो है अपने परिवार के सदस्यों को अपने रिलेशनशिप के बारे में भी बता सकते हैं। शादीशुदा लोगों के जीवन में भी जो है खुशियां आएंगे और हो सकता है कि कुछ इस सप्ताह जो है फैमिली प्लानिंग भी करें। प्रेमी जो है अपने पार्टनर को लेकर थोड़ा संवेदनशील हो सकते हैं। जो लोग अपने पार्टनर से शादी करना चाहते हैं उन्हें उनके सामने जो है इस सप्ताह कुछ चुनौतियां भी आ सकती हैं। उपाय क्या करें कि ओम गुरु गुरुवे नमः या फिर ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम स गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करें और पीली वस्तुओं का दान करें। बात करते हैं कर्क राशि की कि कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन के लिए। तो जितने भी कर्क राशि के जातक हैं, कर्क राशि वालों के लिए इस सप्ताह जो है लव लाइफ के मामले में बहुत ही साधारण सा यह सप्ताह आपके लिए रहेगा। सप्ताह की शुरुआत में आपकी जिंदगी में रोमांस रहेगा। जो लोग अभी भी सिंगल हैं उनके जीवन में किसी की एंट्री इस सप्ताह हो सकती है और शादीशुदा जातकों के जीवन में जो है इस सप्ताह सुकून रहेगा और आपको अपने साथी से कोई बहुत अच्छा उपहार भी मिल सकता है। उपाय की बात करें तो उपाय जो है आपको शंकर भगवान की आराधना करनी होगी, शिव भगवान का आपको पूजन करना होगा। अब बात करते हैं अगली राशि यानी कि सिंह राशि की, कि सिंह राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह आपके लव लाइफ के लिए। तो सिंह राशि वालों के लिए इस सप्ताह जो है लव लाइफ के लिहाज से जो है अच्छा रहने वाला है। इस सप्ताह जो है आपके लाइफ पार्टनर के ऊपर कोई मुसीबत अगर आई थी तो वह इस सप्ताह जो है टल जाएगी। आपको अपने साथी के साथ जो है अब अच्छा वक्त बिताने का भी मौका मिलेगा। जो लोग प्रेम संबंधों में हैं उन्हें भी जो है साथी के साथ वक्त बिताने का जो है अपने साथी के साथ जो है अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा और अपनी वर्क लाइफ में जो है बिजी होने के बावजूद आप जो है साथी को समय भी दे पाएंगे। इस सप्ताह के अंत में आप जो है अपने प्रियजनों के साथ में सुखद समय व्यतीत करेंगे, अच्छा समय जो है व्यतीत करेंगे। अपने प्रेम संबंधों के बारे में आप जो है अपने घर वालों को भी बता सकते हैं। उपाय क्या करें कि शंकर भगवान का प्रतिदिन जो है आपको जलाभिषेक करना है और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहना है। बात करते हैं अगली राशि यानी कि कन्या राशि की, कि कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह आपकी लव लाइफ के लिए। तो कन्या राशि वालों के लिए यह सप्ताह जो है प्रेम संबंधों के मामलों में जो है कुछ बहुत अच्छा नहीं रहने वाला है। पार्टनर के साथ आपके वैचारिक मतभेद हो सकते हैं और आप अपनी बात को साथी को समझाने में जो है असमर्थ भी महसूस करेंगे। आपकी लाइफ में यह बुरा वक्त हो सकता है और शादीशुदा जातकों को भी जो है संभल करके रहने की जरूरत होगी। साथ ही जो है साथी के साथ अपने रिश्तों को बिगड़ने आपको नहीं देना है और इसका असर जो है आपके बच्चों के जीवन पर भी पड़ सकता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। माता की ओर से आपका अधिक झुकाव आपके पार्टनर को रास नहीं आएगा, आपके अपनी माता की तरफ ज्यादा झुकाव रहेगा जिस जो आपके पार्टनर को अच्छा नहीं लगेगा। और लव रिलेशनशिप में जो लोग हैं उनके जीवन में रोमांस रहेगा और उनके उन्हें जो है साथी का पूरा सहयोग भी मिलता हुआ दिख रहा है। पार्टनर से आपको कोई अच्छा उपहार भी इस सप्ताह मिल सकता है। उपाय क्या करें कि जिससे सप्ताह को सुफलदायी बनाया जा सके, तो सूर्य भगवान की आपको उपासना करनी है। प्रतिदिन जो है सूर्य भगवान को आपको अर्घ्य देना है। बात करते हैं अगली राशि तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह लव लाइफ के लिए। तो तुला राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह अच्छा रहेगा। जो लोग विवाह करना चाहते हैं वे अपने परिवार से जो है अपने साथी को मिलवा सकते हैं और हो सकता है किसी एक के पक्ष से आपको चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। शादीशुदा जातकों की जो है सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी और सप्ताह के अंत में जो है आपको पार्टनर की ओर से कोई अच्छी गुड न्यूज भी मिलती हुई दिख रही है। आपकी लव लाइफ में जो के लिए अगर जो आपकी लव लाइफ है तो लव लाइफ के लिए यह बहुत ही ज्यादा सुखद सप्ताह रहने वाला है और आपके जीवन में सुख और समृद्धि आते हुए दिख रही है एवं जीवन में सुख समृद्धि के शुभ संयोग जो हैं वह आपके लिए बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। सप्ताह की शुरुआत में जो है आपकी लव लाइफ को समृद्ध बनाने के लिए आपको किसी की मदद भी मिल सकती है और सप्ताह के अंत में प्रेम संबंध सुदृढ़ आपके होते हुए दिख रहे हैं। उपाय की बात करें तो उपाय जो है तुला राशि के जातकों को क्या करना है जिससे सप्ताह को शुभ फलदायी बनाया जा सके, तो आपको माथे पे लाल कुमकुम का तिलक लगाना है। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। अगली राशि वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा लव लाइफ के लिए, तो वृश्चिक राशि वालों के लिए इस सप्ताह प्रेम संबंधों में कुछ चुनौतियां नजर जरूर आ रही हैं। आपका साथी जो है आपकी पीठ पीछे कुछ ऐसा कर रहा है जिसका आपको अगर पता लगेगा इस सप्ताह तो आप जो है चकित हो जाएंगे और आपको इस सप्ताह पता भी चल जाएगा। आपको साथी के किसी काम से बहुत दुख होगा और हो सकता है कि आपके पार्टनर के साथ जो है आपकी लड़ाई भी हो जाए और आप जो है उससे अलग होने का फैसला भी ले सकते हैं। शादीशुदा जातकों को बहुत सारी परेशानियों का सामना इस सप्ताह करना पड़ सकता है। उपाय क्या करें कि वृश्चिक राशि के जातकों को उपाय के तौर पे इस सप्ताह को शुभ फलदायी बनाने के लिए माता पिता का आपको आशीर्वाद लेना है और गाय माता की सेवा करनी है। बात करते हैं अगली राशि धनु राशि की कि धनु राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह प्रेम जीवन के लिए। तो धनु राशि के जातकों को इस सप्ताह जो है लव लाइफ के लिहाज से कठिन सप्ताह आपके लिए यह हो सकता है। प्रेम संबंध में भावनात्मक तौर पर बेचैनी आपकी बढ़ेगी और पार्टनर के निजी जीवन से जुड़ा कोई आपको जो है कोई ऐसा राज भी पता चलेगा जो आपको बहुत ज्यादा दुख पहुंचाएगा।
शादीशुदा लोगों को भी बहुत जो है कोई बहुत बड़ा फैसला लेना इस सप्ताह पड़ सकता है, कोई बड़े फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं और आपके बीच में जो है आपसी समझ को लेकर के मतभेद भी हो सकता है। उपाय क्या करें धनुराशि के जातक जिससे सप्ताह को शुभ फलदायी बनाया जा सके? तो धनुराशि के जातकों को लाल गाय को जो है गुड़ खिलाना है उपाय के तौर पे, जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सके। बात करते हैं अगली राशि मकर राशि की, कि मकर राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह लव लाइफ के लिए। तो इस सप्ताह जो है प्रेम संबंध में सुख समृद्धि के शुभ संयोग बनते हुए नजर आ रहे हैं और आपके संबंध जो है मजबूत होंगे। यदि आपके रिश्ते में आपसी समझ की कमी आ रही है तो बैठ करके आपको बातचीत करनी है और मामले को बढ़ाने के स्थान पर जो है इसे सुलझाने का आपको प्रयास करना है। आपको जो है अपनी लव लाइफ पर भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए और आपको एक बार जो है अपने से बड़ों की सलाह भी लेनी चाहिए। अगर किसी बात को लेकर मनमुटाव हो रहा है तो आपको उस विषय पर कुछ समय के तक जो है बात नहीं करनी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं उपाय की कि मकर राशि के जातक उपाय क्या करें जिससे इस सप्ताह को सुफलदायी बनाया जा सके। तो उपाय के तौर पे जो है कृष्ण भगवान की आपको इस सप्ताह आराधना करनी होगी, कृष्ण भगवान का पूजन करना होगा, जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बनाया जा सके। अब बात करते हैं कुंभ राशि की कि कुंभ राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह प्रेम जीवन के लिए। तो कुंभ राशि वालों की लव लाइफ में इस सप्ताह जो है खट्टे मीठे अनुभव रहेंगे। यदि किसी बात पर आपकी पार्टनर से नहीं बन रही है तो आप जो है बातचीत के द्वारा मामलों को सुलझाएं। सप्ताह के अंत में अपने प्रेम संबंध को लेकर बहुत अधिक जो है पॉजिटिव होना आपके लिए कष्ट लेकर के आ सकता है। थोड़ा सा रिलैक्स होकर के एवं संयम जो है संयम बरत करके अपने साथी के साथ आपको वक्त बिताना है। अपने निर्णय जो है पार्टनर पर आपको बिल्कुल भी नहीं थोपने हैं और अपनी बात जो है उन तक पहुंचाने पहुंचाने के लिए आपको जो है उनकी बातों को भी सुनना होगा। आप उनकी बातों को सुनेंगे तभी जो है वह आपकी बातों को सुन पाएंगे, इस बात का ध्यान रखें। उपाय क्या करें कुंभ राशि के जातक कि जिससे सप्ताह को सुफलदायी बनाया जा सके? तो विष्णु भगवान के बीज मंत्र का आपको जाप करना है या फिर द्वादशाक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आप जाप करें, जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकते हैं। अब बात करते हैं मीन राशि, बारहवीं राशि, अंतिम राशि मीन राशि की, कि मीन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह लव लाइफ के लिए। तो मीन राशि वालों के लिए इस सप्ताह जो है प्रेम संबंध में बहुत सावधानी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा और आपकी लव लाइफ जो है इस सप्ताह अच्छी बनी रहे, इसके लिए आपको अपने पार्टनर से बातचीत करनी चाहिए। किसी भी बात को लेकर के जो है पार्टनर से आपको झूठ नहीं बोलना है और पार्टनर यदि दुखी है तो उसके साथ आपको खड़ा रहना होगा।
उपाय क्या करें जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकें? तो मीन राशि के जातकों को जो है शंकर भगवान का आपको पूजन करना होगा और शंकर भगवान के जो सहस्त्र नाम हैं उनका आपको जाप करना होगा। तो अगर आप यह उपाय करेंगे तो आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकेंगे। तो मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों के लिए 22 से लेके 28 अप्रैल 2024 का यह सप्ताह आपकी लव लाइफ के लिए कैसा रहेगा और साथ ही साथ जो है आपको उपाय क्या करने हैं जिससे आप इस सप्ताह को शुभ फलदायी बना सकें, तो यह आज के वीडियो के माध्यम से हमने आपको जानकारी अवगत कराई। आज का यह कार्यक्रम आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर अवगत कराएं। वीडियो अच्छा लगा तो इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़े हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो जो है वह समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सके। तो आज का वीडियो यहीं पे करेंगे समाप्त। पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक माँ भगवती आपके समस्त मनोरथों को पूर्ण करें। जय माता दी।